नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। मनुज बली नहीं होत है, समय होत बलवान, भीलन लूटी गोपियां, वही अर्जुन वही बाण। बिहार में एक तमाशा चल रहा है और तमाशा सरेआम चल रहा है। बिहार के लोग खूब मज़ा ले रहे हैं और मज़ा लेने के लिए उसका पात्र बने हुए हैं, जिसका मजाक बन रहा है वो कोई और नहीं, बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar। ऐसा पतन सार्वजनिक जीवन में बहुत कम देखने को मिलता है, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर होता है। जिस तरह से nitishkumar का पूरे बिहार में मजाक बन रहा है और आम जनता बना रही है। मैं राजनीतिक दलों की, राजनीतिक कार्यकर्ताओं की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ, उनके राजनीतिक विरोधी जो बोल रहे हैं उसको छोड़ दीजिए। आम जनता जो बोल रही है और उनकी अपनी पार्टी से जो आवाज़ें उठ रही हैं। upendrakushwaha उनके नेशनल पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष हैं और 2021 में लौटकर फिर जेडीयू में आए। उनका कहना है कि जब जब संकट में आते हैं nitishkumar तब मुझे याद करते हैं और मुझे बुलाते हैं। बोले 2009 में भी बुलाया था, क्योंकि 2010 में विधानसभा चुनाव होने वाला था और 2009 के लोकसभा चुनाव में बुरी हालत हुई थी उनकी पार्टी की। और nitishkumar जो है अपने दिमाग से काम नहीं कर रहे हैं, आसपास के लोगों की सलाह पर काम कर रहे हैं। अब ये बात जो upendrakushwaha ने कही है, इसकी पुष्टि तो पहले ही nitishkumar कर चुके हैं। उन्होंने अपनी पार्टी के दो नेताओं का नाम बताया कि इनकी सलाह पर, इनके कहने पर मैंने एनडीए से नाता तोड़ा और महागठबंधन में शामिल हुआ। उसके पहले जब महागठबंधन छोड़कर वो एनडीए के में शामिल हुए थे तब भी उन्होंने कहा था कि फलां फलां की सलाह पर मैंने ऐसा किया। फिर nitishkumar का दिमाग कहाँ है? वो अपना अपना फैसला क्यों नहीं करते, अपने से आकलन करके किसी फैसले पर क्यों नहीं पहुंचते? या फैसला उनको जब लगने लगता है कि गलत हो रहा है तो अपने पार्टी के दूसरे नेताओं का नाम लेते हैं कि इनकी सलाह पर मैंने किया। क्या ये नेता ऐसे हैं जिनकी सलाह से ही चलते हैं मुख्यमंत्री? ऐसा लगता तो नहीं। लेकिन upendrakushwaha का यही कहना है। उनका कहना है कि वो आगे भी बताएंगे कि क्या-क्या हुआ है, यानी उनके पास और जानकारियां हैं। अब ये जब घर का भेदी लंका ढाने पर निकलता है तो लंका तो ढह कर रहती है। ये, ये, ये तो, अ, अ, जो है रामायण काल से हम लोग देख रहे हैं कि ये, ये ऐसा होता ही है। upendrakushwaha तो पूंछ में आग लगाकर बिहार में घूम रहे हैं। अब, अब मैं, मेरा ये कहने का मतलब बिल्कुल नहीं है कि nitishkumar रावण है और upendrakushwaha हनुमान है। हनुमान जी नहीं, इससे उनकी तुलना नहीं हो सकती है और nitishkumar की कुछ भी हो, उ-, उनका जो भी राजनीतिक, अ, उनकी स्थिति हो, उनकी तुलना रावण से नहीं की जा सकती।
लेकिन nitishkumar जो थे और जो हैं, तुलना उसकी हो रही है, किसी और से नहीं हो रही है कि nitishkumar क्या थे और क्या हो गए। nitishkumar सामाजिक न्याय की शक्तियों के लिए, nitishkumar सुशासन के लिए, nitishkumar नैतिकता की राजनीति के लिए, nitishkumar राजनीति में भ्रष्ट न होने वाले नेताओं की कतार में खड़े होने वाले, इस रूप में उनकी छवि थी। अब आज की तारीख में उसका सब उल्टा हो रहा है। nitishkumar का सामाजिक न्याय से कोई नाता रह गया ऐसा दिखाई नहीं देता और भ्रष्टाचार को तो उन्होंने जो है आलिंगन में ऐसा आबद्ध कर लिया है कि उसको छोड़ेंगे ही नहीं। और, और उस, जितना उसके नज़दीक जा रहे हैं उतना उनकी, उनकी, उनकी जो है छवि गिरती जा रही है। सुशासन बाबू से कुशासन बाबू तक का सफ़र nitishkumar का ये बिहार के लोग देख रहे हैं। अब upendrakushwaha ने बोलना शुरू किया तो nitishkumar कुछ दिन तो चुप रहे, बोले कि वो आते जाते रहते हैं, तो उसका जवाब दिया upendrakushwaha ने। हालांकि nitishkumar कैसे ये बोल सकते हैं, वो खुद ही आते जाते रहे हैं, पार्टी में नहीं गठबंधन में। तीन बार तो कर चुके हैं, क्या चौथी बार करेंगे? बिहार में चर्चा इस बात की है, चर्चा इस बात की है ही नहीं, अब रही नहीं गई कि वो मुख्यमंत्री का पद छोड़ेंगे कि नहीं, tejashwiyadav को देंगे या नहीं, ये सब चर्चा पीछे चली गई है। अब चर्चा बिहार में ये हो गई है क्या nitishkumar चौथी बार पलटी मारेंगे। और इसका, इसका कहीं से जेडीयू की ओर से विरोध का कोई स्वर नहीं उठ रहा है कि ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन आरजेडी में बेचैनी बढ़ती जा रही है और बेचैनी इसलिए नहीं बढ़ रही है जो पहले स्थिति थी कि तेजस्वी को वो गद्दी नहीं सौंप रहे हैं। बेचैनी इस बात से बढ़ रही है कि आरजेडी के जो मंत्री हैं, आरजेडी कोटे के नीतीश मंत्रिमंडल में, उनके विभागों में उनके कहने से अफसर काम नहीं कर रहे। ये असंतोष की पहली कड़ी होती है। जब मुख्यमंत्री, गठबंधन सरकार का मुख्यमंत्री अपने गठबंधन की साथी पार्टी के मंत्रियों के विभाग में इस कदर दखल दे कि उनको लगे कि सरकार में होना और ना होना बराबर है, तब समस्या शुरू होती है। और ये समस्या अगर तुरंत इस पर काबू नहीं पाया गया, इसमें स्थिति में बदलाव नहीं हुआ तो रुकती नहीं। महाराष्ट्र सबसे बड़ा उदाहरण है। इसी से शुरुआत हुई। एकनाथ शिंदे और उनके साथियों ने जो बगावत की उसमें बहुत से कारण थे, लेकिन ये बहुत बड़ा कारण था। उनके पास जो विभाग थे, शिवसेना के पास, जो एकनाथ शिंदे के साथ हैं लोग, उन विभागों में काम नहीं हो रहा था। यहाँ तक कि विधायकों के चुनाव क्षेत्र में विकास के काम भी नहीं हो रहे थे। यहाँ से शुरू होती है। नेता को और सब बर्दाश्त एक बार हो जाता है, लेकिन चुनाव क्षेत्र पर आँच आती है तो फिर वो छटपटाने लगता है, फिर वो रास्ता खोजने लगता है निकलने का। जेडीयू और आरजेडी में ऐसी ही परिस्थिति बन रही है।
कारण अलग अलग है। आरजेडी के लोग परेशान हैं कि सबसे बड़ी पार्टी हम, छोटी पार्टी को मुख्यमंत्री बना दिया, मुख्यमंत्री का पद दे दिया, बड़ी पार्टी का नेता डिप्टी सीएम हो गया, इसके बावजूद हमको काम नहीं करने दिया जा रहा है। सत्ता में हमारी हिस्सेदारी का कोई मतलब ही नहीं रह गया है। तो nitishkumar की जो शासन की शैली है उसमें केंद्रीकरण जो है वो प्रमुख मुद्दा है, उसका, उसका जो है केंद्र बिंदु है। वो सब कुछ अपने कंट्रोल में, अपने हाथ में रखना चाहते हैं। तो ये बीजेपी के साथ तो चल गया, क्योंकि बीजेपी राष्ट्रीय पार्टी है। बीजेपी के लिए बिहार एकमात्र राज्य या सब कुछ नहीं है। बीजेपी को पूरा देश देखना है। एक राज्य में समझौता कर लिया, उसके कारण क्या है, क्यों नहीं है, इस पर बहुत चर्चा कर चुके हैं। बीजेपी ने वो अच्छा किया, खराब किया, इस पर भी चर्चा कर चुके हैं और उसका नतीजा बीजेपी भुगत रही है, ये भी सामने है। लेकिन जिस तरह से आरजेडी के साथ हो रहा है वो तो चलने वाला नहीं है। nitishkumar को इस बात को समझना पड़ेगा कि उनके साथ हो क्या रहा है, उनकी स्थिति क्या हो गई। प्रदेश में उनकी लोकप्रियता लगातार घट रही है। वो जो समाधान यात्रा पर निकले हैं वो दरअसल में समस्याओं से पलायन की यात्रा है। वो समस्याओं को कन्फ्रंट न करना पड़े इससे भाग रहे हैं। और भागने का आलम ये देखिए कि पटना में लाठीचार्ज होता है और दो दिन बाद मुख्यमंत्री से पूछा जाता है कम्युनिकेशन के इस ज़माने में, और मुख्यमंत्री कहते हैं कहाँ, हमको तो पता नहीं कब हुआ। तो ऐसा जवाब देने वाला मुख्यमंत्री उस पद पर एक भी क्षण रहने लायक नहीं है, उसकी योग्यता नहीं है। और अगर वो नाटक कर रहा है तब भी रहने लायक नहीं है। दोनों परिस्थितियों में तो nitishkumar इस समय समस्याओं से भाग रहे हैं, समस्याओं को कन्फ्रंट करने की उनकी हिम्मत नहीं है, क्योंकि उनकी ताकत चली गई है। वो जो उनकी ताकत थी, सबसे बड़ी उनकी ताकत थी सुशासन की, कि प्रदेश भर में उनकी जो छवि है वो किसी और नेता की बिहार में नहीं थी। उस सबसे पहला नुकसान उसका हुआ। किसी नेता की जो सबसे बड़ी ताकत है वो जिस दिन उसकी कमज़ोरी सबसे बड़ी बन जाए तो समझिए उस नेता का राजनीतिक पतन तय है। इसीलिए nitishkumar के बारे में बार-बार कहता हूँ कि nitishkumar का समय आ गया है। देखिए, रिटायरमेंट एक ऐसी चीज़ है जिस पर बड़े बड़े अलग-अलग तरह के अनुभव होते हैं, बड़े अलग-अलग तरह से लोग प्रतिक्रिया देते हैं। मैं एक उदाहरण देता हूँ आदर्श के रूप में, और वो क्रिकेट जगत से। सुनील गावस्कर, भारत के पूर्व कप्तान, उस, उस समय जब, जब उन्होंने रिटायरमेंट लिया तब लोगों ने कहा कि अरे अभी क्यों, अभी तो बहुत खेल बाकी था आपका, और खेल सकते थे, कोई दबाव नहीं था, कोई कह नहीं रहा था कि रिटायर हो जाइए, किसी ने पूछा नहीं आपसे, बीसीसीआई ने नहीं कहा, सेलेक्टर्स ने, ने नहीं कहा, फिर भी सुनील गावस्कर माने नहीं और अपने रिटायरमेंट पर कायम रहे।
आज भी उनकी इस बात के लिए इज्जत होती है। दूसरा उदाहरण, नायक थे भारतीय क्रिकेट के इतने बड़े ऑलराउंडर कि उस, उसके बाद कोई हुआ नहीं उनके कद का, कपिल देव भारत के कप्तान भी रहे। उनके साथ इसका ठीक उल्टा हुआ। लोग पूछने लगे कि कब जाएंगे, आखिर में जबरन उनको हटाना पड़ा। बीसीसीआई ने तय किया कि ये मैच खेलेंगे आप, ये तीन या चार कुछ मैच तय किए गए थे, इसके बाद आपको अपने रिटायरमेंट की घोषणा करनी पड़ेगी। कपिल देव का कद कोई कम नहीं था, उनकी क्षमता कोई कम नहीं थी, लेकिन हर अच्छी चीज़ का एक समय होता है। जो अच्छा है वो, वो शाश्वत होगा ऐसा नहीं होता है, वो हमेशा रहेगा, अमर हो जाएगा ऐसा नहीं होता। nitishkumar के साथ तो और बुरी स्थिति है कि वो अच्छे होते, अगर वो उनका सुशासन का वो, वो रुतबा बना हुआ होता, उनकी वो साख, उनकी वो विश्वसनीयता अब भी कायम होती, तो ये सवाल शायद न पूछा जाता। अब हर व्यक्ति चाहता है कि nitishkumar से बिहार को निजात मिलनी चाहिए, nitishkumar से छुटकारा मिलना चाहिए। और upendrakushwaha जो कर रहे हैं, upendrakushwaha के बारे में nitishkumar ने कहा कि भाई वो तो आते जाते रहे, फिर कहा कि जाना हो तो चले जाएं, जितनी जल्दी चले जाएं उतना अच्छा। अब upendrakushwaha का जवाब देखिए, उन्होंने कहा कि बड़े भाई के कहने पर अगर छोटा भाई घर से ऐसे निकल जाए तो बड़ा भाई सारी संपत्ति पर कब्जा कर लेगा, तो ये कैसे होगा। फिर आगे जो कहा वो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अपना हिस्सा लिए बिना नहीं जाऊंगा। कहाँ हिस्सा? कोई पारिवारिक झगड़ा तो है नहीं संपत्ति का, झगड़ा जो है वो राजनीतिक है, राजनीतिक विरासत का है, यानी जेडीयू में अपना हिस्सा लिए बिना नहीं जाऊंगा। इसका मतलब यही है। इसका मतलब क्या है कि जेडीयू में अगर मुझे अपना वाजिब हक नहीं मिला तो तोड़ दूंगा पार्टी को। अब वो पाँच परसेंट तोड़ पाएंगे कि पच्चीस परसेंट कि तीस परसेंट, ये किसी को नहीं मालूम। लेकिन upendrakushwaha जिस प्रोजेक्ट में लगे हैं उसमें nitishkumar की छवि, उनकी पार्टी की ताकत दोनों रोज़ बरोज़ घट रही है। nitishkumar कुछ भी कहते रहे और उन पर दबाव चौतरफा है। अभी तक केवल दबाव था विपक्ष का, यानी भारतीय जनता पार्टी का, और उसके अलावा आरजेडी से कि कब छोड़ेंगे, तेजस्वी को कब सौंपेंगे। अब तो upendrakushwaha भी पूछ रहे हैं कि भाई आरजेडी के साथ जब गए आप महागठबंधन में शामिल होने का फैसला किया तो सुना डील हुई थी, तो डील क्या हुई थी ये तो बताइए, सबको बताइए कि क्या डील हुई थी।
और यही आरजेडी के लोग दूसरे रूप में पूछ रहे हैं कि जो डील हुई थी उसका पालन कीजिए। अब nitishkumar से न उगलते बन रहा है, न निगलते बन रहा है, न वो छोड़ पा रहे हैं, न वो उसको चला पा रहे हैं। राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा लेकर आए थे कि प्रधानमंत्री बनेंगे, अब प्रधानमंत्री बनने के भी कोई आसार तो उस समय भी नहीं थे। अब तो विपक्षी एकता की जो वो मुहिम चलाना चाहते थे वो भी ख़त्म हो गई है, उसकी दूर दूर तक कोई उम्मीद दिखाई नहीं दे रही है। के चंद्रशेखर राव जो पटना आए थे मिलने उनसे, उन्होंने भी अपने कार्यक्रम में नहीं बुलाया। और राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के समापन समारोह में वो जाने को तैयार नहीं है। हमको लगता है उससे भी बचने के लिए ये यात्रा शुरू की है। तो सारी जितनी समस्याएँ हैं, जो सवाल उठ रहे थे उससे, आरजेडी के लोग जो सवाल पूछ रहे थे उससे, जो बिहार में जहरीली शराब पीने से मौत हुई है उससे, तमाम तरह के सवाल हैं, चाहे वो गवर्नेंस के हों, चाहे पॉलिटिक्स के हों, चाहे नैतिकता के हों, इन सब सवालों से भागने के लिए यात्रा पर निकले हुए हैं nitishkumar। इस यात्रा से कोई समाधान, किसी का समाधान नहीं होने वाला है। nitishkumar की अपनी समस्याओं का भी समाधान नहीं होने वाला। भागेंगे तो कब तक, यात्रा चलेगी तो कब तक? बीजेपी तैयारी कर रही है कि जो सीटें जेडीयू के पास थी उनको कैसे हम हासिल करें 2024 के चुनाव में, उसकी तैयारी शुरू हो गई है। और जेडीयू क्या कर रही है? जेडीयू नागालैंड में कितनी सीटें लड़ेगी इसकी तैयारी कर रही है। lalansingh जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो कह रहे हैं कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के समापन कार्यक्रम में इसलिए नहीं जा पाएंगे कि चुनाव में व्यस्त हैं। उनकी पार्टी के नागालैंड में जो भी 10, 5, 20 कार्यकर्ता होंगे, नेता होंगे, उनके अलावा 11वां व्यक्ति अगर lalansingh का नाम नागालैंड में जानता हो तो मुझे बताइए। तो अगर ये सोच है राजनीतिक, ये तैयारी है, ये रणनीति है, तो क्या हश्र होने वाला है इसका अंदाज़ा लगा लीजिए। तो ऐसा लगता है कि upendrakushwaha ने ठान लिया है कि अब nitishkumar की लंका दहन करके ही मानेंगे। कितना सफल होंगे ये निर्भर करेगा जेडीयू में असंतोष का स्तर कितना है, लोगों की उम्मीद कितनी है और लोगों के मन में निराशा कितनी है। ये मैं जेडीयू के नेताओं और कार्यकर्ताओं की बात कर रहा हूँ, मैं अभी जनता की बात ही नहीं कर रहा हूँ। जनता में अगर आज चुनाव हो जाए, nitishkumar की ये जो 45 सीटें हैं इनमें से अगर 15 भी बच जाए तो आश्चर्य होगा। तो nitishkumar एक ऐसा सिक्का है जो चलन से बाहर हो चुका है, लेकिन अब भी जो है बाजार में बने रहने की जिद कर रहा है। तो इसका अंतिम परिणाम क्या होगा ये बताने की ज़रूरत नहीं। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।